तो आज जो मैं आपके साथ रेसिपी शेयर करने वाली हूँ वो सभी के घर में बनाई जाती है और लोग इसे खाना बहुत पसंद करते हैं। लेकिन आज मैं आपको कुछ अलग तरीके से kadhi ki recipe बताने वाली हूँ। लेकिन अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक subscribe नहीं किया है तो फटाफट से मेरे चैनल को subscribe कर लो ताकि ऐसी ही वीडियोस आपको आगे भी मिलती रहें। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो अधिकतर लोग kadhi बनाने के लिए दही का यूज़ करते हैं, लेकिन आज हम अपनी kadhi दही से नहीं बल्कि मही से बनाएंगे। और सबसे पहले हमें करना क्या है कि हमें मही लेना है, उसको अच्छी तरह से फेंट लेना है। जब मही अच्छे से फेंट लेंगे तो हमें इसे एक बड़े से कंटेनर में शिफ्ट कर देना है। तो सारे मही को हमने निकाल लिया है। अब इसमें क्या-क्या चीज़ें मिलानी है मैं आपको एक-एक करके बताती हूँ। सबसे पहले हमने यहाँ पर एक कटोरी बेसन लिया है, तो इस बे-, एक कटोरी बेसन को हमें इस मही में डाल देना है। उसके बाद जो मसाले हमें डालना है वो मैं आपको बताती हूँ। सबसे पहले हम इसमें डालेंगे एक छोटा चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, हल्दी पाउडर, धना पाउडर और स्वाद अनुसार आप इसमें नमक डाल सकते हैं। उसके बाद इन सारी चीज़ों को हमें मिक्स कर लेना है और इन सबको भी हमें अच्छे से फेंट लेना है। हमें इसे तब तक फेंटना है जब तक बेसन अच्छी तरह से मही में घुल नहीं जाता। तो चलिए इसे हमने अच्छे से फेंट लिया है। अब बारी आती है इसमें बघार लगाने की। तो सबसे पहले हमने तेल लिया है। तेल गर्म होने के बाद हम इसमें डालेंगे मेथी, राई, फिर हम इसमें डालेंगे ज़ीरा, हींग और कड़ी पत्ता। जब ये सारी चीज़ें हल्की सी भुन जाएंगी उसके बाद फिर हमने ये जो घोल तैयार किया है ये हम इसमें डाल देते हैं। उसके बाद ऊपर से आप इसमें और पानी ऐड कर सकते हैं, आपको जितनी गाढ़ी या पतली kadhi खानी है उस हिसाब से। बीस से तीस मिनट तक हमें इसे पकाते रहना है और चलाते रहना है ताकि kadhi जो है वो हमारी पकती जाए और नीचे लगे नहीं। तो जब तक हमारी kadhi पक रही है दूसरी तरफ हम भजिए बना लेते हैं। तो भजिए बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पर लिया है एक कटोरी बेसन। उसके बाद हम इसमें मिलाएंगे मसाले। तो सबसे पहले हम इसमें मिलाएंगे हल्दी पाउडर, लाल मिर्ची पाउडर, धना पाउडर और स्वाद अनुसार नमक। और इन सारी चीज़ों को हमें मिक्स करते जाना है और थोड़ा-थोड़ा पानी मिला के इसे फेंटते जाना है। ध्यान रहे हमें ना ज़्यादा इसे गाढ़ा करना है ना पतला करना है। तो इस तरह से हम इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करते जाएंगे और इसे फेंटते जाएंगे। तो चलिए हम इसे लगातार फेंटते जाना है। थोड़ी ही देर में ये कुछ इस तरह का हो जाएगा। मैं आपको दिखाती हूँ हमें किस तरह की इसमें कंसिस्टेंसी रखनी है। तो इस तरीके का घोल आपको तैयार करना है। अब हमें करना क्या है, गर्मा-गर्म तेल में छोटी-छोटी पकौड़ियाँ इसमें तोड़ते जाना है और फिर हमारे जो भजिए हैं वो बनकर तैयार हो जाएंगे।
तो आप जिस भी साइज़ की पकौड़ी बनाना चाहते हैं आप बना सकते हैं। मैं यहाँ पे बहुत छोटी-छोटी पकौड़ियाँ बना रही हूँ क्योंकि मुझे वैसी पसंद है। तो सारी पकौड़ियाँ हमने यहाँ पे तेल में छोड़ दी हैं। अब हमें इन्हें अच्छी तरह से भूंज लेना है।
तो इसका कलर जब हल्का डार्क सा हो जाएगा, मतलब हमारी पकौड़ी जो है वो सिक चुकी है। तो इसी तरह से हमें अपनी सारी पकौड़ियाँ बना लेना है। तो हमने अपनी सारी पकौड़ियाँ जो हैं वो अच्छी तरह से सेक ली हैं, मैं आपको दिखाती हूँ। तो अब हम चलते हैं कढ़ी की तरफ। कढ़ी में भी अच्छा सा खौल आ चुका है और ये पक चुकी है। अब जितने भी ये पकौड़ी हमने तैयार करी थी ये हम अपनी कढ़ी में डाल देते हैं और इसे अच्छी तरह से चला देते हैं। और बस हमारी कढ़ी जो है वो बनकर तैयार हो चुकी है। अब हम इसे निकाल लेते हैं एक कंटेनर में और गर्मा गर्म मज़ेदार सी कढ़ी जो है वो बनकर तैयार हो चुकी है और इसका टेस्ट एकदम लाजवाब है। तो अगर आप भी कढ़ी खाने के शौकीन हैं तो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिए और घर पर बनाइए और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। और अगर मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब करिए ताकि ऐसी ही अच्छी अच्छी रेसिपीज़ आपको आगे भी मिलती रहें।